तो फ्रेंड्स हम सीख रहे हैं css और उसके अंदर हमारी सीरीज चल रही है फ्लेक्स बॉक्स की। तो फ्रेंड्स आज हम सीखने वाले हैं flex shrink property के बारे में। तो चलिए सीधा पीसी पे जहाँ पे हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा HTML कोड है जिसके अंदर ये हमारा पेरेंट कंटेनर है और इस पेरेंट कंटेनर के अंदर हमने क्लास लिया है फ्लेक्स कंटेनर और जिसके अंदर हमने ये css कोड लिखा है, ठीक है, जहां पे हमने डिस्प्ले फ्लेक्स सेट किया है और इसकी विड्थ जो है वो 800 पिक्सल की हमने सेट की है, ठीक है। और फ्रेंड्स ये जो फ्लेक्स कंटेनर है इसके अंदर करीबन हमने तीन फ्लेक्स आइटम यहाँ पे मेंशन की है। ये देखिए तीन हमने फ्लेक्स आइटम को यहाँ पे मेंशन किया है और इस फ्लेक्स आइटम के जो भी क्लास है उसके अंदर हमने ये css कोड हमने लिखा है और इसकी जो विड्थ है हमने यहाँ पे 150 पिक्सल की यहाँ पे मेंशन की है, ठीक है। और ये ओवरऑल जो कोडिंग है उसका आउटपुट कुछ इस तरीके से हमारे वेब पेज पर आ रहा है, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा ये जो पेरेंट कंटेनर है, जो ब्लू बैकग्राउंड वाला जो कंटेनर है उसकी विड्थ कितनी है, यहाँ पे हमने ली है 800 पिक्सल की, ठीक है। तो ये 800 पिक्सल का ये कंटेनर है पूरा, जो ब्लू बैकग्राउंड वाला जो कंटेनर है वो। और इसके अंदर हमारे जितने भी ये चाइल्ड HTML एलिमेंट यानी कि फ्लेक्स आइटम जो है उसकी विड्थ हमने कितनी सेट की है यहाँ पे 150 पिक्सल की, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स 150 प्लस 150 प्लस 150 टोटल हो गई यहाँ पे विड्थ हमारे 450 की। और यहाँ पे मार्जिन और पेडिंग मिला के आप अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे ले लीजिए 500 पिक्सल की टोटल विड्थ हो गई है, ठीक है। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे जो है करीबन 300 पिक्सल जितनी जो स्पेस है वो अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, ये जो हमारे चाइल्ड HTML एलिमेंट है उसकी विड्थ में बढ़ा देता हूँ। यहाँ पे मैंने विड्थ कर दिया है 200 पिक्सल की, ठीक है। और यहाँ पे पेज को मैंने रिफ्रेश किया तो ये विड्थ हमारी इंक्रीज हो गई है, ठीक है। अब दोबारा मैं इसको और इंक्रीज करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं 500 कर देता हूँ। अब देखिए पेज को मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो हमारे जो चाइल्ड HTML एलिमेंट की जो विड्थ है वो इंक्रीज नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि हमारे जितने भी चाइल्ड HTML एलिमेंट है वो ऑलरेडी हमारे पेरेंट कंटेनर की जितनी विड्थ है उतनी विड्थ की जो स्पेस है वो कवर कर चुके हैं। तो यहाँ पे यदि हम वैल्यू बढ़ा भी देंगे तो भी यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारा ये जो पेरेंट कंटेनर है उसके अंदर हमने यूज किया है डिस्प्ले फ्लेक्स, और डिस्प्ले फ्लेक्स क्या करता है कि जितने भी फ्लेक्स आइटम है उनकी जो विड्थ है वो पेरेंट कंटेनर के विड्थ से ज्यादा हो जाती है, तो उस केस में बाय डिफॉल्ट फ्लेक्स आइटम को ये श्रिंक कर देता है, यानी कि सिकुड़ देता है। श्रिंक का मतलब होता है सिकुड़ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा जो पेरेंट कंटेनर है उसकी विड्थ में यहाँ पे कर देता हूँ 500 पिक्सल, ठीक है। अब देखिएगा फ्रेंड्स मैंने पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पे देखिए हमारी जो फ्लेक्स आइटम थी उनकी विड्थ यहाँ पे सिकुड़ गई है, श्रिंक हो गई है, ठीक है। जबकि हमारे ये जो फ्लेक्स आइटम है इनकी जो विड्थ है वो 5000 पिक्सल की है, फिर भी यहाँ पे श्रिंक हो रहे हैं बाय डिफॉल्ट। तो इन्हें कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे हम flex shrink property का यूज करेंगे। अब सबसे पहले एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं वैल्यू कम कर देता हूँ 300 पिक्सल की, और यहाँ पे मैं वैल्यू कर देता हूँ 600 पिक्सल की, ठीक है।
ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारे जितने भी चाइल्ड HTML एलिमेंट हैं वो सभी के सभी यहाँ पे श्रिंक हो रहे हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि ये जो फ्लेक्स आइटम है इनमें से कोई एक फ्लेक्स आइटम जो है वो श्रिंक ना हो, बाकी के जो फ्लेक्स आइटम है वो श्रिंक हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, जितने भी हमारे फ्लेक्स आइटम है उनके अंदर हम सभी के एक इंडिविजुअल अलग-अलग हम क्लास यहाँ पे असाइन कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिख देता हूँ C A R D card one और यहाँ पे कार्ड टू और यहाँ पे हम लिख देते हैं कार्ड थ्री। ठीक है, सभी फ्लेक्स आइटम के अंदर हमने एडिशनल क्लास हमने मेंशन किया है और सभी का हमने जो नाम है वो इस बार अलग-अलग रखा है। ठीक है, अब फ्रेंड्स यदि आप चाहते हैं कि ये जो कार्ड टू है ये श्रिंक ना हो, बाकी के जो फ्लेक्स आइटम है वो श्रिंक हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, तो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे dot C A R D card two और इसके अंदर हम प्रॉपर्टी लिखेंगे flex shrink और ये जो प्रॉपर्टी है इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू रहती है वो रहती है वन, वन यानी कि श्रिंक करना। ठीक है, तो यहाँ पे यदि हम वन लिखेंगे तो हमारे आउटपुट में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे हम यदि जीरो कर देते हैं तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये जो कार्ड टू वाला जो फ्लेक्स आइटम है वो श्रिंक में से निकल जाएगा, यानी कि वो श्रिंक नहीं होगा, बाकी के जो HTML एलिमेंट यानी कि फ्लेक्स आइटम है वो श्रिंक होंगे। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही हमने यहाँ पे रिफ्रेश किया तो हमारा जो कार्ड टू है वो श्रिंक नहीं हुआ है, बाकी के जो कार्ड्स है वो जितनी स्पेस अवेलेबल थी उसके हिसाब से यहाँ पे श्रिंक होके आ गए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जीरो और वन के अलावा और भी वैल्यू लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कार्ड टू वाला जो आइटम है उसको आपको श्रिंक करवाना है बाकी के जितने भी आइटम्स है उससे दुगना। ठीक है, तो उस केस में आप यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे दो। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो कार्ड टू है वो बाकी के फ्लेक्स आइटम के कंपैरिजन में यहाँ पे डबल श्रिंक होके आ गया है। ठीक है, सेम इसी तरह यहाँ पे आप वैल्यू बढ़ाते जाएंगे तो यदि श्रिंक होने की पॉसिबिलिटी है तो वो श्रिंक होगा। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे श्रिंक नहीं हुआ है, हमने तीन वैल्यू लिखा तो भी यहाँ पे श्रिंक नहीं हुआ है, क्योंकि हमारा ये जो मैक्सिमम श्रिंक होने की जो पॉसिबिलिटी थी वो फुल हो गई है। तो इसे समझने के लिए यहाँ पे हमारा ये जो पेरेंट कंटेनर है इसकी विड्थ इंक्रीज कर देते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स हमारा जो कार्ड टू है वो बाकी के फ्लेक्स आइटम के कंपैरिजन में यहाँ पे तीन गुना फ्लेक्स होके आ गया है। अब देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे तीन की जगह पे फोर करूंगा तो और श्रिंक होगा। देखिए देखिए थोड़ा और श्रिंक हो गया है, यानी कि चार गुना यहाँ पे श्रिंक होके आ गया है। तो इस तरीके से flex shrink प्रॉपर्टी का यूज करके हम अपने फ्लेक्स आइटम के श्रिंक को कंट्रोल कर सकते हैं। आई होप आज का हमारा ये जो टॉपिक है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।